Hello friends, welcome to Desi Taste. आज मैं बथुए का रायता और पम्पकिन का रायता आपको बनाकर दिखाऊंगी। तो पहले बथुए का रायता के लिए हमने बथुआ ले लिया है और इसे अच्छी तरह से हमें बॉईल करना है। पहले धो लीजिए बथुए को और उसके बाद एक गड्डी मैंने बथुआ लिया है और ये तीन से चार लोगों के लिए ईजिली बन सकता है। तो इसे बॉईल करने के बाद हम इसे मिक्सी में पीस देंगे। साथ साथ मैं आपको थोड़े से बथुए के बेनिफिट बताने वाली हूँ। बहुत ज़्यादा रिच होता है कैल्शियम में, प्रोटीन इसमें बहुत ज़्यादा होता है, आयरन बहुत होता है, विटामिन ए और सी इसमें भरपूर मात्रा में होता है। तो सर्दियों के लिए तो बहुत ही बढ़िया है, विंटर डाइट एसेंशियल है ये, आप इसे ले सकते हैं। दही मैंने फेंट लिया है और दही में कुछ मसाले अभी मिक्स कर देते हैं। सर्दियों के मौसम में बथुआ ईज़िली मिल जाता है। तो ये नमक डाल दिया है और इसके साथ थोड़ी सी लाल मिर्ची, और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं। तो बहुत ही इजी है, पाँच मिनट में आप ये रायता बना करके तैयार कर सकते हैं और इतना हेल्दी होता है। ये पेस्ट बनाया हमने, इसमें मिक्स किया है और अब इसका हम तड़का बना करके तैयार करेंगे। और आप बिना तड़के के भी इसे ऐसे ही, मतलब अब ये बनकर तैयार है, आप इसे खा सकते हैं या इसके ऊपर से आप जीरा भून करके डाल सकते हैं, हींग जीरा। बट मैं इसका तड़का लगा के दिखा रही हूँ। और जो लोग डाइट को फॉलो करते हैं, कोई भी वेजिटेरियन डाइट या, या लूज़ वेट कर रहे हैं, तो वो लोग भी इजीली इस रायते को खा सकते हैं, अपने डाइट में इसको इंक्लूड कर सकते हैं। तो इसको हमने तेल डाला है, सरसों का तेल यूज़ कर लीजिए या देसी घी, दोनों आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें मैं डाल रही हूँ हींग। जो लोग आजकल कीटो डाइट बहुत करते हैं और कोई वेट लॉस प्रोग्राम ले रखा है या कर रहे हैं, वो भी इन रायतों को ले सकते हैं। प्लेन दही ना खाकर आप बथुए को ईज़िली सर्दियों के मौसम में आप इसे ले सकते हैं और बच्चों के लिए ये बहुत ही अच्छा है। इसमें मैंने अभी एक चम्मच जीरा डाला है और हींग डाला है। तो बस अब ये तड़का हम तैयार कर रहे हैं। थोड़ी लाल मिर्ची डाली है। तो ये हमारे ब्लड को बहुत अच्छा क्लीन करता है और जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको बहुत ही बढ़िया कर देता है। तो आप इसको रोज़ अगर अपने खाने में शामिल कर लेंगे, खाने के साथ लेंगे, तो आपका जो पाचन क्रिया है बहुत अच्छी हो जाएगी। और कील मुहासे जो बच्चों को हो जाते हैं उसमें भी हेल्पफुल है, ठीक करता है। और पेट के कीड़ों को मारने के लिए तो ये रामबाण का काम करता है। तो ये देखिए अभी हमने तड़का लगा के ढक दिया है और ये हमारा रायता बन के तैयार है। आप ऐसे ही लेना चाहें तो ले सकते हैं या इसमें थोड़े से आइस क्यूब मिलाकर ठंडा ठंडा रायता आप ले सकते हैं। और ये लेडीज़ को जिनको पीरियड्स की प्रॉब्लम होती है उन लेडीज़ के लिए भी बहुत हेल्पफुल है। डेली बथुए को लेने से, बथुए के पत्ते खाने से पीरियड की जो प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है और यूरिन इन्फेक्शन में भी बहुत हेल्पफुल है। तो बट फ्रेंड्स, अभी मैं दूसरा रायता जो पम्पकिन का है वो मैं sitaphal का, तो मैं येलो वाले sitaphal का बनाना सिखा रही हूँ। और ये बहुत हाई हाईली जो एंटीऑक्सीडेंट होता है, विटामिन ए इसमें होता है और न्यूट्रिशंस, हाईली न्यूट्रिशंस होते हैं इसमें।
बूस्ट करता है आपकी इम्यूनिटी पावर को। तो ये उसके लिए मैं बना के आपको दिखा रही हूँ। और आप अपनी कीटो डाइट हो या कोई आप वेजिटेरियन डाइट फॉलो कर रहे हैं तो ये दोनों रायते आप उसमें इंक्लूड कीजिए। प्लेन दही ना खाकर आप इन रायतों को ले सकते हैं। तो ये मैंने जो sitaphal है काट दिया है, छोटे छोटे पीसेस इसके हम कर देंगे और इसको हम बॉयल देंगे। तो बहुत Low Carb होते हैं, इसमें कैलोरीज भी लो होती हैं और ये जो प्रमो वेट लॉस के जो प्रोग्राम्स होते हैं उसमें बहुत यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स इसको आप बनाइए, खाइए और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और तो इसको अभी हम एक बॉयल दे देंगे। और इसी तरह से अभी आगे आने वाली वीडियोस में आपके लिए मैं वेट लॉस की, कीटो डाइट की रेसिपीज़ लेके आने वाली हूँ और बिल्कुल वेजिटेरियन रेसिपी मैं आपके लिए लेके आऊँगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और इसी तरह लगातार चैनल को देखते रहिए। तो ये बथुए का रायता और आज मैंने पम्पकिन दो रायता आपको दिखाया है। दो सीटी हम इसमें लगाएंगे, सिर्फ ज़्यादा नहीं लगानी। तो दो सीटी में ही हमारा ये जो येलो पम्पकिन है एकदम घुट जाएगा। तो इस तरह से ये देखिए दही को हम रेडी कर रहे हैं। दही का छाछ की तरह उसको हम फेंटने के लिए कुछ मसाले डाल करके हम पहले इसे रेडी कर लेते हैं जब तक हमारा पम्पकिन उबल के तैयार हो रहा है। तो नमक मैंने डाला है, मिर्च डाला है, थोड़ा सा काला नमक डाला है, थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे चला देते हैं। तो देखिए, तो बथुए के फ़ायदे मैंने आपको बताए, उससे कील मुहासे भी दूर होते हैं और हेल्पफुल होता है पीरियड्स में जिनको प्रॉब्लम होती है वो ले सकते हैं। दो स्पून बथुआ के बीज को एक गिलास वाटर में डालकर उबालिए और जब तक पानी आधा ना हो जाए तब तक आप उसको मतलब उबालिए और फिर छान करके उसको यूज़ कीजिए कम से कम दस से पंद्रह दिन, तो आपको बहुत लाभ होगा। यूरिन इन्फेक्शन में भी बहुत लाभ होगा। सो बथुए को और sitaphal के रायते के बहुत फ़ायदे हैं, इसे लीजिए, अपने डाइट में इसको इंक्लूड कीजिए। और सर्दियों में तो इजीली बथुआ अवेलेबल है सब जगह पर, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, अच्छा अब इतना ईजीली ये मैश हो जाता है, पाँच मिनट में आप रायता बनाकर डेली ये पी सकते हैं। और पेट के कीड़े जो बच्चों को हो जाते हैं तो उसके लिए आप बच्चों को दे सकते हैं बथुआ एवरीडे मॉर्निंग में। कच्चे बथुए के एक कप रस में मिक्स कर लीजिए नमक और और उसको उबाल करके उसका ड्रिंक बनाकर बच्चों को दीजिए, तो पेट के कीड़े एकदम ख़त्म हो जाएंगे। ब्लड जो है आपका बहुत क्लीनिंग प्रोसेस करते हैं ये दोनों रायते और आपके पेट को जो है एकदम क्लीन रखते हैं। उसके लिए डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा करने के लिए आप तीस ग्राम बथुए की पत्तियों को नीम की पांच पत्तियों के साथ मिल मिक्स कर कर इसको आप अगर लेते हैं तो जो कील मुहासे होते हैं ना बच्चों बढ़ते हुए बच्चों को, वो भी आपके ठीक होते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने sitaphal को भी पीस दिया है थोड़ा सा मैं मिक्स करके दिखा रही हूँ क्योंकि बच्चों को ये दरदरा अगर मुंह में आता है तो अच्छा नहीं लगता। तो ये आ, मैं मिक्सी में थोड़ा सा एक अलग आपको पीस के दिखाती हूँ। तो ये देखिए, मैं ग्लास में डाल के दिखा देती हूँ। ये देखिए, इस तरह से भी आप बच्चों को दे सकते हैं। तो बहुत इजीली वो आ, इसको ले सकते हैं। बच्चों को, बड़ों को अपने डाइट में इसको इंक्लूड कीजिए। वेट लॉस की सफ़र में आपका बहुत साथ देंगे ये दोनों रायते। आप इसे बनाइए, खाइए और अपने एक्सपीरियंस मुझ तक ज़रूर शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो ये मैंने बनाया है। अब इसमें भी हम तो एक तड़का लगा देते हैं और आप चाहें तो बिना तड़के के भी इसको ईज़िली ऐसे ही नमक, मिर्च या ऊपर जीरा भून करके डाल के खा सकते हैं। तो इसका भी हमारा तड़का तैयार है। तो अभी मैंने दो तरह के रायते आपको बताए। तो ये हींग मैंने डाल दिया है, मिर्ची डाल दिया है और चिली पाउडर डाला है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप देख सकते हैं क्या क्या मैंने इसमें मसालों का यूज़ किया है। तो इस तरह से हम ढक करके कर रहे हैं ताकि जो धुएं का असर है वो इसके अंदर पूरा आ जाए। तो दो तीन मिनट के लिए हमने इसे ढक दिया है। अब इसमें हम थोड़े से आइस क्यूब डालकर खा सकते हैं। थोड़ा ठंडा ठंडा रायता अच्छा लगता है। तो आप इसको डेली अपने आजकल जो सर्दियों के मौसम में बथुआ और sitaphal तो फॉरएवर है, मिलता है। बथुआ जो सर्दियों के मौसम में मिलता है तो आप इसे खाइए और इसके लाभ उठाइए। तो मैंने आपको बताया कील मुहासे पीरियड्स में बहुत हेल्पफुल है बथुए का रायता, तो आप उसको ले सकते हैं डेली। सो फ्रेंड्स, आपको आगे आने वाली रेसिपीज़ मैं इसी तरह से शेयर करने वाली हूँ वेट लॉस की। Thank you friends.